हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज का टॉपिक है refraction of light. तो हम लोग शुरू करेंगे refraction of light. ओके, तो सबसे पहले तो लाइट ट्रेवल कैसे करता है ये तो आप लोग को मालूम ही है। कैसे ट्रेवल करता है लाइट? लाइट कैसे ट्रेवल करता है? स्ट्रेट लाइन में, है ना। Light travels in a straight line, very good. Light travels in a straight line, everyone know. और लाइट जो ट्रेवल करता है स्ट्रेट लाइन में, तो जो अलग-अलग सब्सटेंस होते हैं, जैसे कि जब लाइट ट्रेवल करेगा तो आपको सब कभी ट्रेवल करेगा क्या चीज़ में? एयर में, है ना। Light in air, light travels किया एयर में, लाइट ट्रेवल किया light in glass, light in water, अलग-अलग जगह पर ये ट्रेवल करता है। तो एयर हो गया, इसे हम कहेंगे मीडियम वन, यह हमारा वन मीडियम है। ये हमारा दूसरा मीडियम है, तो इसे हम लोग कहते हैं मीडियम टू। तो ये समझ में आया मीडियम क्या होता है? ये हो गया हमारा मीडियम थ्री, यानी किस मीडियम में लाइट हमारा ट्रेवल कर रहा है वो हो गया हमारे को मीडियम। अब डेंसिटी अगर आप देखेंगे तो डेंसिटी जो अगर आप देखेंगे, घनत्व जिसे कहते हैं, तो एयर का डेंसिटी क्या होगा? सबसे लो होगा। अगर इन तीनों में देखिए तो डेंसिटी ऑफ एयर सबसे कम होगा और ये सबसे लो होगा डेंसिटी ऑफ एयर, है ना। और इससे ज़्यादा डेंसिटी किसका होगा? वाटर का, डेंसिटी ऑफ वाटर, इससे ज़्यादा डेंसिटी वाटर का है। और इससे भी ज़्यादा डेंसिटी किसका रहेगा? ग्लास का। यानी कि लाइट जो ट्रेवल करता है तो उसका जो स्पीड होता है ना, वो डिपेंड करता है डेंसिटी पर, मीडियम के डेंसिटी पर कि किस मीडियम में वो ट्रेवल कर रहा है। ओके, और हम लोग पढ़ रहे हैं क्या, हम लोग का यह चैप्टर है refraction of light, refraction of light. तो सबसे पहला सवाल आता है कि what is the refraction of light, refraction of light क्या होता है। तो आइए मैं आप लोगों को refraction of light समझाता हूँ। इसके लिए मैं क्या करता हूँ कि एक ग्लास का स्लैब लाता हूँ, ग्लास का क्या करता हूँ, स्लैब लाता हूँ। ये है हमारा ग्लास का स्लैब, है ना। और इस ग्लास के स्लैब में हम लोग लाइट प्रवाहित कराते हैं। ओके, तो अब क्या करेंगे, एक लाइट हम लोग प्रवाहित कराते हैं ग्लास के स्लैब में, है ना। तो चलिए ग्लास के स्लैब में एक लाइट हम लोग प्रवाहित कराते हैं और ड्रॉ करते हैं एक लाइन, रे ऑफ लाइट। तो रे ऑफ लाइट एक आती है, ये आई रे ऑफ लाइट, ठीक है, this is the ray of light. इस अभी कहाँ चल रहा है ये रे ऑफ लाइट, एयर में। अब ये एयर से क्या करेगा, रे ऑफ लाइट हमारा जो है वो आपको प्रवेश करता है ग्लास के स्लैब में। तो ये यहाँ इस पॉइंट पर प्रवेश किया है ना, तो इस पॉइंट पर हम यहाँ पर क्या करा रहे हैं, इसे ग्लास स्लैब में अंदर प्रवेश करा रहे हैं। जैसे ही पड़ेगा तो लाइट तो प्रवेश करेगा, तो ये जो लाइन है ये आपका है normal, ठीक है। और यहाँ पर जब यह प्रवेश करेगा तो ये बेंड्स हो जाएगा, मुड़ जाएगा। ये लाइट क्या हो गई, मुड़ गई, चलेगा स्ट्रेट लाइन में और ये मुड़ जाएगा, क्लियर। और फिर जब यह एयर में आएगा, फिर जब यह एयर में आएगा तो फिर ये अपना normal रास्ता पकड़ लेता है, जिस ठीक इसके ये लाइन और ये लाइन हमारा पैरेलल हो जाता है। ये दोनों लाइन हमारा क्या हो जाता है, पैरेलल। ये जो incident ray है हमारा फर्स्ट रे है, रे वन, रे टू हो गया ग्लास में, और ये रे थ्री। अब यहाँ रे वन और रे थ्री क्या हो जाते हैं, पैरेलल हो जाते हैं। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि जैसे ही आपका लाइट जो है एयर से आपका ग्लास स्लैब में आया तो क्या हुआ, उसका डायरेक्शन मुड़ गया, वो बेंड्स कर गया, है ना, चेंज कर दिया डायरेक्शन। तो इसे ही हम लोग कहते हैं क्या, refraction of light. यानी डिफाइन कर सकते हैं the change in, change in direction of light, direction of light when it passes, when it passes from one medium to, from one medium to another, दूसरे मीडियम में obliquely, तो तिरछा वो मुड़ जाता है, है ना। Obliquely is called reflection of light, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, refraction of light कहते हैं, रिफ्लेक्शन नहीं, refraction, refraction of light. तो ये हो गया हमारा डिफिनीशन refraction of light का। या दूसरे शब्दों में हम इसे कह सकते हैं, दूसरे शब्दों में एक इसका और डिफाइन, डिफिनीशन दे सकते हैं कि the bending of light, simple word में लिख सकते हैं the bending of light when it goes from one medium, when it goes from one medium to another, दूसरे मीडियम में, टू अनदर, जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है तो यह obliquely हो जाता है, यानी तिरछा मुड़ जाता है। obliquely, obliquely मतलब होता है तिरछा मुड़ जाना, is called refraction of light, उसे ही कहते हैं refraction of light. क्लियर है? तो ये डिफिनीशन आपको एग्जाम में लिखने के लिए आएगा और आप वहां लिखेंगे। हाँ, तो आपने ये जान लिया कि refraction of light क्या होता है। जब आपने रिफ्लेक्शन पढ़ा था तो उस समय angle of incidence पढ़े थे, तो यहाँ भी होता है angle of incidence, angle of incidence, और angle of incidence को आप आई से डिनोट करते थे और वहाँ angle of refraction पढ़े थे। तो यहाँ देखते हैं हम लोग refraction में कि किस तरह से angle of incidence और refraction में रिलेशन बनता है, है ना। चलिए देखते हैं, तो एक पिक्चर ड्रॉ करते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैंने एक रेक्टेंगुलर स्लैब ड्रॉ किया है, ये रेक्टेंगुलर स्लैब है और यह जो स्लैब है यह आपका ग्लास स्लैब है। किस चीज का है? ग्लास का बना हुआ है। अब एक लाइट जो है रे, लाइट का जो रे, ये जो रेड कलर का जो आप देख रहे हैं वह आपका इंसिडेंट हो रही है यहाँ इस पॉइंट पर, और ये जो लाइन है इसे कहते हैं हम लोग क्या, normal. यह हमारा normal है। तो यहाँ पर जो ये एंगल है यह 90 डिग्री है, और ये जो रे है इसी रे को कहते हैं क्या, incident ray. यह हमारा क्या है, incident ray. और ये जो एंगल जो बन रहा है normal के साथ, ये एंगल आई है आपका एंगल ऑफ क्या, angle of incidence. और यहाँ पर क्या हुआ, refraction हुआ। refraction में क्या होता है, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में रे जो है, लाइट का रे इंटर करता है। तो ये एंगल जो बनेगा वो क्या होगा, angle of refraction. ये refracted ray है।
ये जो रे है इसे कहते हैं हम लोग रिफ्रैक्टेड, रिफ्लेक्टेड नहीं, क्या कहते हैं, रिफ्रैक्टेड। यह है हमारा रिफ्रैक्टेड रे और ये हो गया हमारा angle of refraction. तो angle of incidence को हम लोग डिफाइन करते हैं। तो the angle between incident ray, simple है definition, the angle between, angle between incident ray and normal, और normal के बीच का एंगल। normal क्या होता है? normal वह पॉइंट हो गया, पॉइंट ऑफ incidence हो गया, जो कि वह normal लाइन आपका 90 डिग्री उस स्लैब के साथ बनाता है, है ना। And normal is called the angle of incidence, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, angle of incidence कहते हैं, angle of incidence. और angle of incidence को जनरली हम लोग आई से ही रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं angle of refraction, है ना। अगला टॉपिक है हम लोग का angle of refraction. तो इसका भी डिफिनीशन आप लोग just like angle of incidence की तरह दे दीजिएगा, बहुत सिंपल है। तो angle of refraction हम लोग लिखेंगे क्या, तो इसे डिफाइन करते हैं और बड़ा सिंपल वर्ड में आप लोग डिफाइन कर दीजिएगा, कहिएगा the angle between refracted ray, है ना, refracted ray and normal, और normal के बीच का, is called the angle of refraction. उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, angle of refraction कहते हैं, refraction. और उसे डिनोट किस चीज से करते हैं, आर से। और आप जानते हैं लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन के अनुसार कि angle I is equal to angle R होता है, लेकिन refraction में angle आई और angle आर बराबर नहीं होते हैं, क्योंकि यहाँ दोनों का medium जो है वो अलग है, है ना, because due to different media, है ना, अलग-अलग medium में light ट्रेवल करते हैं, इसलिए यहाँ angle आई और angle आर बराबर नहीं होता है। क्लियर? ओके, तो दो मिनट के गैप के बाद हम लोग फिर मिलते हैं। Thank you.